हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Narendra और मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं YouTube channel account sure solution में। दोस्तों, आज का अपना टॉपिक है बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो दोस्तों, आप लोगों को पता है कि मेरा एक Telegram Group बना रखा है, उसमें 835 मेंबर्स अपने ग्रुप के अंदर है और इसमें जो भी वीडियोज मैं बनाता हूँ वो सारे वीडियोज मैं इसमें भी डालता हूँ ताकि लोगों को हेल्प हो सके, ठीक है। इसके अलावा इसमें कोई भी ऐसा क्वेश्चंस रहता है उसकी मैं वीडियो बना सकता हूँ या फिर उस टाइप की मैंने वीडियो बना रखी है तो मैं अपना जो ग्रुप है उसके अंदर मैं उस वीडियोज़ को मैं डाल देता हूँ। यहाँ पर जैसे इनका, यहाँ पर सौरभ जी का जो कमेंट आया था, इन्होंने कमेंट किया कि बीजी में अगर कोई भी प्रोडक्ट किसी केस पार्टी को सेल करते हैं और वो वही सेम प्रोडक्ट पिछली बार कौन सी प्राइस में सेल किया था तो उसका कैसे चेक कर सकते हैं, प्लीज़ बताइएगा। तो इनका जो कमेंट था, अब इसका जो आंसर है हो सकता है मेरा कुछ वर्ड में भी हो सकता है और किसी वीडियो के माध्यम से भी हो सकता है। तो दोस्तों, इसका जो आंसर है, मतलब इनका जो क्वेश्चन है, इनका आंसर है ये वीडियो है। ये वीडियो के अंदर मैंने बता रखा है कि अगर देखो किसी का अकाउंट आप खोलते हो तो उस केस में तो पता चल जाता है कि ये अकाउंट है, इसको लास्ट प्राइस क्या रेट गया था। लेकिन आपने अकाउंट नहीं खोला है, केस की पार्टी है, तो उसको मोबाइल नंबर को आ, मोबाइल नंबर की एक तरीके से Custmization के थ्रू आप मोबाइल नंबर से, जैसे मान लो कस्टमर का नाम कुछ भी लिखो, लेकिन मोबाइल नंबर अगर सेम आएगा तो उस पार्टी को, मतलब एक मोबाइल नंबर ही एक डेटाबेस के हिसाब से पार्टी क्रिएट हो जाती है और उसी के हिसाब से रेट लगता है। जैसे उस मोबाइल नंबर का दोबारा से आप रिपीट बिल, बिल आप बनाते हो उसी आइटम का, तो वो उसकी सेम रेट आएगी। तो इसका आंसर ये है। और इन्होंने हो सकता है वीडियो देखी, वीडियो देखने के बाद इसका सॉल्यूशन बेसिक में नहीं है, ये Custmization के थ्रू आप करा सकते हो कि मोबाइल नंबर से जैसे केस काउंटर जो होते हैं उसके अंदर ज़्यादातर अकाउंट नहीं खोलते हैं, वो केस कस्टमर में ही बिल बनाते हैं। लेकिन उसके अंदर आप बिलिंग शिपिंग के अंदर मोबाइल नंबर आप लिखते हो तो मोबाइल नंबर के हिसाब से ही एक डेटाबेस क्रिएट हो जाएगा और उसके अंदर वो सेम मोबाइल दोबारा से अगर कुछ माल लेने आता है तो उसकी जो रेट पिछली बार जो गई है वही रेट आपकी लगेगी। तो इसका आंसर ये है। तो यहाँ पर एक इनका क्वेश्चन है, आइकॉन के नाम से इनका नाम है और इनका एक क्वेश्चन है और इस पे थोड़ा सा मैंने रिसर्च किया तो इनका जो पॉइंट मैंने समझा है, इनका पॉइंट है, सर मेरे परचेज बिल में आइटम अमाउंट सौ रुपये हैं, उसमें Discount बीस परसेंट है, इसमें बीस परसेंट Discount है तो मेरी परचेज कॉस्ट अस्सी रुपये हुई, लेकिन मैं Sale Bill करूँ तो आइटम के अकॉर्डिंग रेट वो सौ रुपये आए, कैसे सेटिंग की जाए।
तो दोस्तों इसका जो आंसर है, एक मैं अभी छोटा सा प्रोग्राम मैंने बनाया है, इसके माध्यम से आप लोगों के लिए बताऊंगा और हो सकता है इस तरह का क्वेश्चंस और पर्सन का भी हो सके। ठीक है, तो इनका कहना यह है बीस सौ रुपये का एक आइटम ख़रीदा है, उसमें बीस परसेंट Discount लगा है, अस्सी रुपये का उनके घर में पड़ा, लेकिन वो क्या करना चाहते हैं कि उसको सौ रुपये में सेल करना चाहते हैं, वो जो सौ रुपये है Automatic आना चाहिए। तो इसका आप busy में कैसे कॉन्फ़िगरेशन कर सकते हैं, इसके दो तरीके हैं। दो तरीके, दोनों तरीके मैं आपके लिए बताऊंगा क्या क्या आपको करना पड़ेगा, क्या कॉन्फ़िगरेशन आपको करनी पड़ेगी, जिसके बाद इसका जो आंसर है यानी इस क्वेश्चन का आंसर है वो आपको मिल जाए। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने एक परचेज चढ़ाया, पहले जो सिंपल जो तरीका है वो मैं आपके लिए बता देता हूँ। तो दोस्तों इनका जो क्वेश्चन था कि अगर इन्होंने कोई सौ रुपये का प्रोडक्ट ख़रीदा है, सौ रुपये का प्रोडक्ट ख़रीदा, बीस परसेंट का Discount कटा, अस्सी रुपये उनकी कॉस्ट वैल्यू आई है, तो उसको आप सौ रुपये में कैसे बेच सकते हो, यानी Purchase Rate के हिसाब से कैसे बेच सकते हो। इनका क्वेश्चन इस तरीके से। तो यहाँ पर मैंने एक परचेज का इनवॉइस चढ़ाया, आइटम का नाम लिखा आइटम वन, एक क्वांटिटी लिखा, सौ रुपये मैंने रेट लिखा और बीस परसेंट का यहाँ Discount लिख दिया। तो इनका कहना यह है कि जो सौ रुपये प्राइस आ रही है वो Sale Price में Automatic चली जाए, मतलब इनका आंसर ये है कि सौ रुपये Automatic चला जाए तो वो कैसे जा सकता है। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, तो दोस्तों पहले तो आपने परचेज का बिल चढ़ा लिया कि आपके सौ रुपये रेट डाली, बीस परसेंट Discount डाला और इसकी जो रेट आई अस्सी रुपये। यहाँ से आप जैसे ही आप सेव करते हो तो एक ऑप्शन आपको चालू करना पड़ेगा। उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, बिल के अंदर से ही आपको अल्ट एफ आपको प्रेस करना है, फीचर्स ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है, इन्वेंट्री पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर calculate item sale price from purchase price, इस पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको सेव कर देना है। इसके बाद आपको क्या करना है, जैसे आप बिल को सेव करोगे, बिल मैंने सेव किया, एफ टू प्रेस किया, एफ टू प्रेस किया, इसके बाद एफ टू प्रेस किया, यहाँ से मैंने बिल को सेव कर दिया। सेव करने के बाद एक विंडो आपके सामने पॉपअप हो रही है और इस विंडो के अंदर आपके सामने दिखाई दे रहा है item update item sale price from purchase price. तो आपसे ये बोल रहा है कि आपकी जो लिस्ट प्राइस है क्या उसमें आप कितना परसेंट ऐड करना चाहते हो जो आप Sale Price बना दो। तो यहाँ पर मैंने क्या किया, लिस्ट प्राइस में ओनली क्या किया, जीरो। मैंने यानी मैं कुछ भी नहीं करना चाहता, मेरी जो लिस्ट प्राइस जो सौ रुपये आई है वो मेरी क्या बन जाए, Sale Price बन जाए। यहाँ से अपडेट Sale Price पे मैंने क्लिक किया तो यहाँ पर आपकी Sale Price कितनी होगी, सौ रुपये। अभी मैं अल्ट आई करके आइटम मास्टर के अंदर मैं एक बार चेक करा देता हूँ कि यहाँ पर मैंने क्या डाल रखा है। अभी मैंने कुछ भी नहीं डाल रखा है, इसमें Sale Price मेरे पास जीरो है। ठीक है, तो यहाँ पर अगर जैसे मैं अपडेट Sale Price पे क्लिक किया और यहाँ से अपडेट इन मास्टर पे मैंने क्लिक किया, सेव करने के बाद अब इस बिल को अगर मैं काटता हूँ, यानी इस आइटम का अगर सेल का बिल बनाता हूँ, मैंने क्या किया, यहाँ पे कैश सेलेक्ट किया और आइटम वन सेलेक्ट किया। आइटम वन जैसे मैं सेलेक्ट करूँगा तो इसकी रेट कितनी आ गई, सौ रुपये ऑटोमेटिक आ गई। इसमें आपको कुछ भी करने की आवश्यकता नहीं है। आपने वहाँ पर डिसाइड करा दिया कि आपकी जो Purchase Rate है, यानी Purchase Rate है, वही आपकी सेल रेट बन जाए। एक तो तरीका ये है। दूसरा तरीका भी मैं आपके लिए बताऊंगा। अगर आप उस विंडो को ओपन नहीं करते हो तो अब आपको क्या करना है, यहाँ पे अल्ट एफ प्रेस करना है और उस विंडो को आपको बंद कर देना है। यहाँ पे फीचर्स ऑप्शन पे आपने क्लिक किया, इन्वेंट्री पे आपने क्लिक किया और यहाँ से इस विंडो को आपने बंद कर दिया। बंद करने के बाद यहाँ से कर दिया सेव। सेव करने के बाद आइटम मास्टर के अंदर जो मैंने अभी मेरे पास जो डेटा ऑटोमेटिक आया था तो इसको मैं सौ को कर देता हूँ जीरो। ठीक है, यहाँ से मैंने जीरो कर दिया, इसको कर दिया सेव। अब दोबारा से मैं परचेज का बिल ओपन करता हूँ। परचेज का बिल मैंने ओपन किया और यहाँ पर मैंने क्या किया कि मेरे पास सौ रुपये Purchase Rate है। ये दूसरा तरीका मैं आपके लिए बता रहा हूँ। इसके अलावा आप क्या कर सकते हो, अगर विंडो आप नहीं खोलना चाहते हो तो आपको अब क्या करना है कि आपकी Purchase Rate Automatic आ जाए। मतलब सौ रुपये में जो आपने ख़रीदा था तो सौ रुपये में आप बेचना चाहते हो, ट्वेंटी परसेंट आपको Discount मिल गया है। तो यहाँ पर आपने सौ रुपये सेलेक्ट किया, इसके बाद ट्वेंटी परसेंट Discount डाला, इस बिल को कर दिया आपने सेव। अब आपके सामने ये विंडो नहीं आएगी। यहाँ से सिंपल एक काम कर दिया आपने। अब इसके बाद दूसरा काम आपको क्या करना है कि जैसे आप बिल बनाने जाते हो, बिल बनाने से पहले एक ऑप्शन आपको अनेबल करना पड़ेगा। वो कौन सा ऑप्शन है, एडमिनिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है, कॉन्फ़िगरेशन पे क्लिक करना है, फीचर्स ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद इन्वेंट्री पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आइटम वाइज मार्कअप टाइप ये आपको सेलेक्ट करना है। आपके पास नॉट रिक्वायर्ड होगा तो यहाँ से आपको क्या करना है, सिंपल मार्कअप आपको कर देना है और यहाँ से सेव कर देना है। ठीक है, ये आपने कर दिया। इसके बाद आप जैसे बिल बनाने जाते हो तो यहाँ पे एक कॉन्फ़िगरेशन आपको और भी करनी पड़ेगी। अल्ट एफ आपको प्रेस करना है, वाउचर सीरीज कॉन्फ़िगरेशन पे आपको क्लिक करना है, सेल पे आपको क्लिक करना है, आपने की जो भी सीरीज है उस पर आपको क्लिक करना है। मेन सेलेक्ट किया मैंने और वाउचर कॉन्फ़िगरेशन पे क्लिक किया और यहाँ पे मार्कअप का जो आइटम वाइज मार्कअप का जो ऑप्शन है वो मैंने यहाँ से सेलेक्ट कर लिया, इसको वाई कर लिया। वाई करने के बाद यहाँ से किया मैंने सेव। ठीक है, ये कॉन्फ़िगरेशन आपको करनी है। इसके बाद जो आइटम है आपका, आइटम में कितना Discount कट के आया था, आइटम वन के अंदर अगर मैं इसको मॉडिफाई करता हूँ तो यहाँ पे मार्कअप का ऑप्शन आ गया, यानी मार्कअप का ये ऑप्शन आ चुका है। और मार्कअप के अंदर मैंने डाल दिया यहाँ पे कितना, पच्चीस परसेंट। एट्टी में अगर आप पच्चीस परसेंट ऐड करोगे तो आपका हंड्रेड रुपये हो जाएगा। तो यहाँ से मैंने क्या किया, पच्चीस परसेंट डाला और इसके बाद यहाँ से सेव कर दिया। सेव करने के बाद जैसे ही मैं अब क्या करता हूँ कि जैसे उसको सेल करूँगा तो मैंने को रेट कैसे डालनी है, मुझे रेट कैसे डालनी है, तो यहाँ से आपको बिल बनाने के लिए सेल्स पे क्लिक करना है, ऐड पे क्लिक करना है और इसके बाद मेन पे मैंने इसकी कॉन्फ़िगरेशन करी थी। इसके बाद एंटर किया। एंटर करने के बाद यहाँ पे केस मैंने सेलेक्ट किया। केस सेलेक्ट करने के बाद आइटम वन मैंने सेलेक्ट किया। एंटर में जैसे ही करूँगा तो यहाँ पे आइटम का प्राइस कितना आ रहा है, यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि अस्सी रुपये, अस्सी रुपये आइटम का प्राइस है। यहाँ से मैंने क्यूट किया, एंटर किया। एंटर करने के बाद एक क्वांटिटी डाली और यहाँ पे अस्सी रुपये मैंने डाल दिए। अस्सी रुपये डालने के बाद जैसे मैं एंटर करूँगा तो अस्सी रुपये पे मार्कअप लगा रहा है, ये कितना, पच्चीस परसेंट। पच्चीस परसेंट लगने के बाद इसकी रेट कितनी होगी, सौ रुपये। तो आप इस तरीके से भी कर सकते हो, आपके पास यही तरीका है। इसके अलावा अगर एडवांस लेवल पे आप जाते हो तो आप क्या करोगे, आपको कुछ भी नहीं करने की ज़रूरत पड़ेगी। जैसे आप Purchase Rate डालोगे ऑटोमेटिक बिल को सेव करते ही आपकी sale rate automatic item master में शिफ्ट हो जाएगी। वो Custmization के थ्रू आपको करवाना पड़ेगा, उसमें आपको कुछ भी करने की दिक्कत नहीं है। आपने जैसे ही आपकी Purchase Rate डाली है वो ऑटोमेटिक Sale Price में चली जाएगी, ना तो आपकी कोई विंडो खुलेगी और ना ही कुछ आपको करने की ज़रूरत है। तो आप इस तरीके से भी कर सकते हो। ये आपका फ्री वाला प्रोजेक्ट है, मतलब दोनों चीज़ें मैंने आपके लिए बता दी। वो तरीका भी अपना सकते हो आप, ये तरीका भी आप अपना सकते हो। तो दोस्तों जैसे अपना जो Telegram Group है उस पर अगर कुछ भी कमेंट आता है, उस पर कोई वीडियो बनाने लायक प्रोजेक्ट है तो उसकी वीडियो मैं ज़रूर बनाता हूँ। और आप लोग भी अगर जैसे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, और आपने जो Telegram Group ज्वाइन नहीं कर रखा है तो Telegram Group भी ज्वाइन कर सकते हो। तो दोस्तों मेरा जो प्लानिंग है, मेरा प्लानिंग ये है कि आप लोगों के लिए बीजी अकाउंटिंग कोर्स आपके लिए बहुत जल्दी मिलने वाला है और शायद से उसकी जो तैयारी रहेगी दीपावली से पहले मैं थोड़ा उसका रिसर्च करूँगा कि क्या बनाना है, कैसे बनाना है। तो काफ़ी लोगों का रिक्वायरमेंट आता है या काफ़ी लोगों का जो कॉल आता है उनका रिक्वायरमेंट ये रहता है कि सर आपने कोई आपका कोई कोर्स बना रखा है क्या? अभी मैंने कोई कोर्स नहीं बनाया है और मेरा बहुत जल्दी आप लोगों के लिए एक कोर्स बनेगा। उसके अंदर अगर आप बिल्कुल फ्रेशर हो, आपको केवल मालूम है कि आपको कंप्यूटर चलाना आता है या कंप्यूटर की आपको नॉलेज है और आपकी एजुकेशन कितनी भी रहे उससे कोई मतलब इससे ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ेगा। आप सेल परचेज का तो आप कर ही सकते हो, स्टेप बाय स्टेप अगर आप करना सीखोगे तो कर सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है। ज़रूरी नहीं है कि आपको एम ए बी ए करना ज़रूरी है बिलिंग करने के लिए या सेल परचेज के करने के लिए या स्टेटमेंट मिलाने के लिए।
जो भी बेसिक जो काम होता है, आप लोग काम धीरे-धीरे काम करते करते आप सब कुछ चीज़ें सीख सकते हो, लेकिन आपको प्रॉपर गाइड करने वाला कोई पर्सन मिलेगा तो आप सीख सकते हो। बाकी यूट्यूब पे जैसे वीडियोज़ बनाते हैं, किसी को समझ में भी आता है, किसी को नहीं आता है। तो जो मैं वीडियोज़ बनाता हूँ उसमें बहुत रियल तरीके से मैं चीज़ें एक्सप्लेन करता हूँ और लोगों को समझ में भी आती है। अभी जैसे इनका जो कमेंट था, इनका कमेंट मैंने पढ़ा, समझा, उसके माध्यम से मैंने दो पॉइंट दो तरीके से इनका आंसर दिया है। और जैसे जो भी वीडियोज़ के बारे में किसी का रहता है कि सर इस तरीका वीडियो बनाओ आप, तो अगर मुझे लगता है कि ये टॉपिक है, लोगों की रिक्वायरमेंट है, तो उस टाइप का मैं वीडियो ज़रूर बनाता हूँ और अपना जो यूट्यूब चैनल है उस पर मैं ज़रूर अपलोड करता हूँ। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और इसी तरह की हेल्पफुल वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.